हम पढ़ रहे थे कक्षा आठ हिंदी की पाठ्य पुस्तक वसंत भाग तीन का सात्वा अध्याए क्या निरास हुआ जाए आदा अध्याए हम पिछली वीडियो में पढ़ चुके हैं आगे देखते हैं इस पाठ के दवारा लेखक ने यह सिद्ध करने का प्रियास किया है कि सच्चाई और इमानदारी जैसे सद गुन सद गुन अर्थत अच्छे गुन समाज में अभी पूरी तरह से नस्ट नहीं हुए हैं इसलिए हमें निरास होने की आवशक्ता नहीं है आगे हम देखते हैं हुआ यह है कि इस देश के कोटी-कोटी दरिद्र जनों की हीन अवस्था को दूर करने के लिए ऐसे अनेक काईदे कानून बनाई गए हैं जो क्रशी, उद्योग, वानिजय, शिक्षा और स्वास्थे की स्थिती को अधिक उन्नत और सुचारू बनाने के लक्षे से प्रेरित है ठीक है कि ऐसे काईदे कानून या नियम बनाई गई हैं इनके लिए जो दरिद्र जन है गरीब लोग है ठीक है उनके लिए उनकी अवस्था को सुधारने के लिए जो क्रशी, उद्योग, शिक्षा, स्वास्थ है आदि से समबंदित होते हैं वानिजय क्या होता है पैसे कमाने के उद्यश्य से किया गया क्रे या विक्रे ठीक है इन सबसे समबंदित छेतरों में ऐसे काइदे कानून या नियम बनाए गई है जिन से गरीब लोगों को सायता मिल शके परन्तु जिन लोगों को इन कारियों में लगना है उनका मन सब समय पवित्र नहीं होता लेकिन इन कारियों की जिन लोगों को दी जाती है जरूरी नहीं है कि उन सबी का मन भी पवित्र हो अर्थात जो सुईधाय उनको मिलनी चाहिए वो उन गरीब लोगों को देते नहीं है थिक है वे अपने लक्षा को भूल जाते हैं वो इन पदों पर बैठे वेक्ती अपने लक्षे या अपने उदेशा को भूल जाते हैं कि हमें इन गरीब लोगों की सहायता करने के लिए यहां इस पद पर बैठाया गया है और वो अपनी ही सुकसुईदा की और ज्यादा ध्य आज एक आएक कानून और धरम में अंतर कर दिया गया है धरम को दोखा नहीं दिया जा सकता कानून को दिया जा सकता है यही कारण है कि जो लोग धरम भीरू है वे कानून की तुर्टियों से लाब उठाने में संकोच नहीं करती है धरम भीरू क्या होते हैं धार्मिक नियमों से डरने वाले लोग धरम भीरू कहलाते हैं ठीक है इसमें लेकर क्या बता रहा है कि हमारे देश में कानून को धरम के रूप में देखा जा रहा है लेकिन आज के दिन इन दोनों में अंतर किया जा रहा है धरम को धरम में विश्वास मानने वाले लोग ये मानते हैं कि धरम को तो हम दोखा नहीं दे सकते लेकिन कानून को अवश्य ही दोखा दिया जा सकते हैं ठीक है इसलिए लोगों में यह धारना बन गई है और वे जो कानून बनाए जाते हैं उन कानूनी नियमों को तोड़ने में कोई संकोच नहीं करते हैं ठीक है आगे हैं आज भी मनुष्य से प्रेम करता है महिलाओं का सम्मान करता है जूट और चोरी को गलत समझता है दूसरों को पीड़ा पहुचाने को पाप समझता है हर आदमी अपने व्यक्तिगत जीवन में इस बात का अनुभव करता है ठीक है? क्या का है इसके दवारा लेखक ने कि दुनिया में सच्चाई और इमानदारी अभी भी सेश है इसके समाज में अनेक परमान भी है ठीक है? लेखक समाज में फैली हुई बुराईयों से खिन यानि दुखी अवश्य है परन्तु उसे इस बात की संतूष्टी है कि अभी भी समाज में सच्चाई और इमानदारी के रास्ते पर चलने वाले लोग मिल सकते हैं, जिन्दा है ठीक है? अतलेखक का विचार है कि समाज में इसके परिणाम सवरूप अनेक ऐसे उधारन है जो इस बात को परमानित करते है कि जो उपरी वर्ग है उपरी वर्ग अर्थात जो धनी वैकती है उच पदों पर आसीन है बड़े पद पर जो बैठा है उन लोगों की स्थिती चाहे जैसी भी हो ठीक है? परन्तु भारत का अधिकतर समाज आज भी धरम को कानून से उपर समझता है वह उच नैतिक मुल्यों को महत्व परदान करता है आज भी समाज में सेवा की भावना शेश है ठीक है? आज भी समाज में लोगों समाज के लोगों में एक दूसरे के परती प्रेम है महिलाओं का सम्मान करते हैं आज भी ऐसे लोग हैं जो महिलाओं को सम्मान की दृष्टी से देखते हैं जूट और चोरी को गलत समझते हैं दूसरों को पीडा पहुंचाने पीडा मतलब दुख पहुंचाने को पाप समझते हैं हर आदमी अपने व्यक्ति गत जीवन में इस बात का अनुभव करता है मतलब हर व्यक्ति को अपने जीवन में ऐसे चीजें ऐसे कारिय ऐसे व्यक्ति देखने को कही न कहीं मिल ही जाते हैं तो हर व्यक्ति इन बातों को अनुभव करता है कि पूरी तरह से सच्चाई और इमानदारी अभी नश्ट नहीं हुई है समाचार पत्रों में जो ब्रस्टाचार के परती इतना आक्रोश है वह यही साबित करता है कि हम ऐसी को गलत समझते हैं और समाज में उन तत्वों की परतिष्ठा कम करना चाहते हैं जो गलत तरीके से धनी या मान संगरे करते हैं मतलब आज भी जब समाचार पत्रों में ब्रस्टाचार के किस्से चपते हैं तो लोगों का गुस्सा साफ दिखाई देता है और वह गुस्सा यह साबित करता है उन चीजों को गलत ठहराता है जो समाज में गलत तरीके से धन और इजट कमाती है उन लोगों के परतीव है आक्रोश दिखता है आगे हैं दोशों का परदाफास करना बुरी बात नहीं है बुराई यह मालूम होती है कि किसी के आचरन के गलत पक्स को उदगाटित करके उसमें रस लिया जाता है और दोश उदगाटन को एक मात्र करतव्य मान लिया जाता है बुराई में रस लेना बुरी बात है अच्छाई में उतना ही रस लेकर उजागरने करना और भी बुरी बात है सैकडो गटनाई ऐसी गटती हैं जिने उजागर करने से लोक चित में अच्छाई के परती अच्छी भावना जगती है ठीक है तो इसमें लेखकनी क्या बताया है कि किसी के दोशों को परकट करना बुराई नहीं है यदि हम किसी की बुराई ही बुराई परकट करने में आनंद का आनुभाव करते रहेंगे तो यह है बहुत बुरी बात है ठीक है कि किसी की बुराई को दूसरों के सामने परकट करना बुराई नहीं अच्छी बात है लेकिन सिर्फ हम उस वेक्ति की अच्छाई को छोड़ कर सिर्फ बुराई बुराई ही परकट करें और उसमें रस का आनुबाउ करें यानि आनंद का आनुबाउ करें तो यह है गलत बात है ठीक है इससे द्वेश की भावना बढ़ती है और करतवे की भावना नस्ट हो जाती है इसकार्थ क्या होगा इसकार्थ यह होगा कि मनुष्य दूसरों के दोसों को परकट करना ही अपना करता हुए समझने लगेगा ठीक है इसके विप्रीथ यदि हम किसी की अच्छाईयों को रस लेकर परकट नहीं करते हैं तो यह है और भी अधिक बुरी बात है अर्थात हमें लोगों की अच्छाईयों को भी सब के सामने परकट करना चाहिए ठीक है अतह बुराई का रह श्यवद गातन बुराई को परकट करना करके और उसमें रस लेना बहुत बुरी बात है अच्छी बातों को भी उजागर करना चाहिए इस से लोगों के अर्दे में प्रेरणा मिलती है ठीक है आगे है एक बार रेलवे स्टेशन पर टिकट लेते हुए गलती से मैंने 10 के बजाए 100 रुपय का नोट दिया और मैं जल्दी जल्दी गाड़ी में आकर बैठ गया लेखक एक बार अपने साथ हुई गटना को हमारे सामने बताता है कि एक बार रेलवे स्टेशन पर टिकट लेते हुए गलती से उसने 10 के बजाए 100 का नोट दे दिया और जल्दी जल्दी में गाड़ी में आकर बैठ गया थोड़ी देर में टिकट बाबू इन दिनों के सेकंड क्लास के डिब्बे में हर आदमी का चहरा पहचानता हुआ उपस्थित हुआ उसने मुझे पहचान लिया और बड़ी विनमरता के साथ मेरे हाथ में 90 रुपे रख दिये और बोला यह है बहुत गलती हो गई थी आपने भी नहीं देखा मैंने भी नहीं देखा उसके चहरे पर विचित्र संतोस की गरीमा थी और मैं चकित रहे गया ठीक है इस बात से क्या पता चल रहा है कि लोगों में आज भी इमानदारी बाकी है ठीक है वरना जो डेलवे लेकिन उसने अपनी इमानदारी दिखाई और 90 रुपे उसके वापिस कर दिये ठीक है और 90 रुपे वापिस करने के बाद उसके चहरे पर एक संतोस की बावना थी मैं चकित रहे गया लेखक आश्चरिये करने लगा कैसे कहूं कि दुनिया से सच्चाई और इमानदारी लुप्त हो गई है वैसी अनेक अवांशित गटनाएं भी हुई है परन्तु यह एक गटना ठगी और वंचना की अनेक गटना उसे अधिक सक्तिसाली है तो लेखक कहता है कि मैं कैसे कह सकता हूं कि दुनिया से गटनाएं भी हुई है लेखक के साथ और भी कई बार लेखक को ठगा गया है किसी ने उसको दोखा दिया है ठीक है ऐसी गटनाएं एवांशित जिनको हम चाहते नहीं हम अपने लिए नहीं चाहते जिन क्रियाओं को ऐसी अवांशित गटनाएं ऐसी गटनाएं लेकिन फिर प्रिगटनाओं से कही अधिक शक्ती शाली है इसलिए लेखक आजू निराश नहीं है ठीक है एक किसा और बताता है कि एक बार मैं बस में यात्रा कर रहा था मेरे साथ मेरी पत्नी और तीन बच्चे भी थे बस में कुछ खराबी थी रुक रुक कर चलती थी गंतव्य से कोई आठ किलोमेटर पहले ही गंतव्य क्या होता है वह स्थान जहां हमें पहुंचना हो गंतव्य क्या होता है वह स्थान जहां हमें पहुंचना हो तो गंतव्य से कोई आठ किलोमेटर पहले ही एक निर्जन निर्जन जहां कोई नहीं हो सुनसान स्थान में बस ने जवाब दे दिया तो यहां लेखक ने बताया है कि एक बार लेखक अपनी पत्नी और बच्चों के साथ एक बस में बैठा था उस बस में कुछ खराबी हो गई थी और बस रुक रुक कर चल रही थी तो जहां लेखक को जाना था उस थान से करीब आठ किलोमेटर पहले ही एक सुनसान जग बस में बैठे लोगों ने तरह तरह की बाते शुरू कर दी उस गंड़क्टर के बारे में अनेक तरह की बाते बनानी शुरू कर दी और कुछ कुछ उनके दिमाख में आने लगा कि क्या हो सकता है सायद हमें लूट लिया जाए, हमें मार दिया जाए ऐसी ऐसी बातें उनके मन में आने लगी किसी ने कहा यहां डकैती होती है ठीक है, दो दिन पहले इसी तरह एक बस को लूटा गया था परिवार सहीत अकेला मैं ही था ठीक है, बच्चे पानी पानी चिला रहे थे पानी का कहीं ठीकाना नहीं था उपर से आदमियों का डर समा गया था उसके बच्चे प्यास के मारे पानी से चिला रहे थे पानी मांग रहे थे और उपर से लोगों ने उनके मन में डर बैठा दिया था ठीक है जैसा कि यहाँ देख सकते हैं आप फोटो में आगे है कुछ नोजवानों ने ड्राइवर को पकड़ कर मारने पीटने का हिसाब बनाया कुछ लोगों ने बाद में सोचा कि ड्राइवर को पकड़ कर इसको पीटते हैं ठीक है यह भी उसके साथ मिला हुआ है ड्राइवर के चहरे पर हवाईया उड़ने लगी हवाईया उड़ना गबरा जाना ड्राइवर उनको देखकर गबरा गया लोगों ने उसे पकड़ लिया वह बड़े कातर डंग से कातर मतलब डरे हुए कर रहे हैं कि हम नई बस लाने का या बस को ठीक करने का कोई उपाए सोच रहे हैं आप मुझे इनसे बचाए ये लोग मुझे मारेंगे डर तो मेरे मन में भी था डर तो लेखक भी रहा था पर उसकी कातर मुद्रा ठीक है डरा हुआ भाब देखकर मैंने यात्रियों को कि मार ना ठीक नहीं है परंतु यात्री इतने घबरा गए कि मेरी बात सुनने को तयार नहीं हुए कहने लगे इसकी बातों में मताईये यहां हमें दोखा दे रहा है ठीक है हमें बहला कर यहां रोकने की कोशिश कर रहा है कंडक्टर को पहले ही डाकों के यहां भेज दिया है मैं बहुत बहेबीत था डराव बहेबीत डरा हुआ था पर ड्राइवर को किसी तरह मार पीठ से मैंने बचाया देड़ दो गंटे बीत गए मेरे बच्चे बोजन और पानी के लिए व्याकुल थे व्याकुल मतलब दुखी या बेचैन थे ठीक है व्याकुल या दुखी या बेचैन थे मेरी और पत्नी की हालत भी बुरी थी लोगों ने ड्राइवर को मारा तो नहीं पर उसे बस से उतार कर एक जगए घेर कर रखा उस ड्राइवर को उन्होंने पकड़े रखा चोड़ा नहीं कोई भी दुर गटना होती है तो पहले ड्राइवर को समाप्त कर देना उन्हें उचित जान पड़ा लोगों ने सोचा कि आगर हमारे साथ कुछ भी गलत बात उती है तो सबसे पहले हम इस driver को मार देंगे मेरे गिड़ गिड़ाने का कोई विशेश असर नहीं पड़ा लेखक के समझाने बुजाने का उन पर कोई फार्क नहीं पड़ा इसी समय क्या देखता हूं कि एक खाली बस चली आ रही है उसने आते ही कहा अड़े से नई बस लाया हूं इस बस पर बैठिये वह बस चलाने लायक नहीं है तो conductor कहा गया था दूसरी बस लाने के लिए गया था फिर मेरे पास एक लोटे में पानी और थोड़ा दूद लेकर आया फिर बस चली बस लीए बस चली बस लाने के लिए नहीं है वहीं थोड़ा दूद मिल गया तो थोड़ा लेते आया यात्रियों में फिर जान आई सब ने उसे धन्यवाद दिया तब लोगों ने राहत की सांस ली और सब ने उसको धन्यवाद दिया ड्राइवर से माफी मांगी और बारे बजे से पहले ही सब लोग बस अड़े पहुँच गए कैसे कहूं कि मनुष्यता एकदम समाप्त हो गई है तो लेखा किस गटना के बाद सोचता है कि मैं कैसे कह सकता हूं कि मनुष्यता एकदम समाप्त हो गई है कैसे कहूं कि लोगों में दया माया रहे ही नहीं गई है जीवन में ने जाने इतनी कैसी गटनाई हुई है, जिने मैं भूल नहीं सकता ठगा भी गया हूं, दोखा भी खाया है, परनतु बहुत कम स्थलों पर विश्वास गात नाम की चीज मिली है ठीक है लेखा कहता है कि जीवन में मुझे ठगा भी गया है दोखा भी खाया है परन्तु कई जगों पर मुझे विश्वासगात भी मिला है केवल उनी बातों का हिसाब रखो जिन में दोखा खाया है तो जीवन कश्ट करो जाएगा लेखा समझाने की कोशिश कर रहा है कि अगर हम सिर्फ बूरी बातों को याद रखेंगे जो हमारे साथ गलत हुआ है सिर्फ उसी को याद रखेंगे तो जीवन जीना बहुत मुश्किल हो जाएगा परन्तु ऐसी गटनाएं भी बहुत कम नहीं है जब लोगों ने एकारण सहायता की है जीवन में कई गटनाएं ऐसी भी होती है जब लोग बिना कारण के ही हमारी मदद कर देते हैं निरास मन को डांडस दिया है जब हमारा मन निरास होता है जब हम हमत खोचुके होते हैं तो कई लोग ऐसे होते हैं जो हमारी हिमत को बढ़ाते हैं आमें धैरिये दिलाते हैं और हिमत बढ़ाई है कवीवर रविंदरनाथ ठाकुर ने अपने प्रार्थना गीत में बगवान से प्रार्थना की थी कि संचार में केवल नुक्षान ही उठाना पड़े दोखा ही खाना पड़े तो ऐसे अवसरों पर भी है प्रबू मुझे ऐसी सकती दो कि मैं तुमारे उपर संदे ने करूँ ऐसी गटना जरूर करना की मेरा विश्वास आप पर बना रहे ठीक है मनुष्य की बनाई विदियां गलत नतीजे तक पहुच रही है तो इने बदलना होगा वस्तुते आए दिन इने बदला ही जा रहा है लेकिन अब भी आसा की जोती गुजी नहीं है महान भारत वरस को प नहीं है तो यहां लेखक ने क्या कहा है क्या बताया है इस निवन में कि समाज और भारत के भारत वरस के परती लेखक ने अपने आशावादी विचार पर कट किये हैं इसमें लेखक ने गलत नीतियों के स्थान पर सही नीतियों या नियमों को अपनाने का संदेश दिया है लेखक ने कहा है कि आज समाज में मनुष्य द्वारा बनाए गए नियम एवम नीतियां गलत सिध हो रहे हैं तो इन गलत नियमों को हमें बदलना होगा जब ये गलत नियम बदलेंगे तभी देश को वैसमाज को हम सही मारग परागे बढ़ा सकेंगे अते बार बार बदलाव की आवशक्ता पड़ती है लेखक का मानना है कि भारत में आज भी आशा की जोती बुझी नहीं है आज भी भारत वर्ष में उच आदर्स और नैतिक मुल्य विद्यमान है इसलिए महान भारत वर्ष को पाने की संभावना आज भी हमेरे अंदर बनी हुई है हमारा भारत वर्ष महान था महान है और बविश्य में भी महान बना रहेगा लेखक को ऐसी पुरुन आशा है और हमें भी यह आशा बनाए रखनी चाहिए वीडियो को लाइक और शेयर करें चैनल को सबस्क्राइब करें